आप लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग chemical effect of electric current यह एट क्लास का चैप्टर है जो आपको पढ़ने जा रहे हैं हम लोग। आज यह इसको बहुत अच्छे तरीके से समझने जा रहे हैं, तो आप ध्यानपूर्वक इसको देखें। अब इसमें देखें chemical effect of electric current मतलब चुंबकीय इलेक्ट्रिक करंट मतलब विद्युत धारा के चुंबकीय का रासायनिक प्रभाव। तो रासायनिक प्रभाव हम लोग सीखने जा रहे हैं कि मान लो कि विद्युत धारा पे अगर विद्युत धारा बहता है तो उसका रासायनिक प्रभाव क्या होता है। अब ध्यान देना मेरे, मेरे दोस्तों, देखिए इसमें क्या होता है कि जब यहाँ से यह आपका electrode है, अब इसे यह आपका एक electrode डाल दिया गया, इसमें एनोड हो गया, एक कैथोड हो गया। अब ध्यान देंगे इसमें एनोड जो होता है पॉजिटिव चार्ज को बोलते हैं, इसमें पॉजिटिव चार्ज, इसे सब पॉजिटिव चार्ज रहता है, सब पॉजिटिव चार्ज रहता है और यह सब नेगेटिव चार्ज रहता है। अब क्या होता है कि यहाँ से जो हम सॉल्यूशन लिए हुए, इसमें हम जो सॉल्यूशन लेंगे लाइक लेंगे, लाइक सॉल्यूशन, जैसे मान लें कि एनोड के चाहे कैथोड को जो बना होगा इसका सॉल्यूशन, जैसे मान लें सोडियम क्लोराइड ले लिए, और सोडियम जो क्लोराइड लेंगे मेरे दोस्तों तो क्या होगा कि यह प्लस जो होगा ये होगा इसकी ओर जाएगा, मतलब कि एन ए जो हो जाएगा, एन ए सी प्लस इधर जाएगा और एन ए सी एल जो है इधर आएगा। यह अब इसका दिमाग में यह एन ए आएगा इधर, मतलब कि सी एल जो आएगा यहाँ पर, तो यह आपका क्लोरीन गैस यहाँ बन जाएगा और सोडियम मेटल जो यहाँ पर बनने लगेगा, मतलब सोडियम मेटल का इकट्ठा यहाँ पर होने लगेगा आपका, मतलब कि कैथोड पर। तो सोडियम मेटल के कैथोड पर आना, क्योंकि माइनस चार्ज है और सोडियम मेटल पर आपको प्लस चार्ज रहता है, तो यह इसलिए यहाँ पर एक्युमुलेट हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है, यहाँ पूरा एक इका सोडियम बन जाता है, यहाँ पर क्लोरीन गैस रिलीज होने लगता है। यह आपका एक, एक मतलब कि यहाँ पर हम सेल जब लगाएंगे तो इसमें करंट फ्लो करने लगा उस कंडीशन में। अब कह रहा है कि जैसे कि हम लोग electrode लेते हैं, अब electrode दो प्रकार के, एक एनोड होता है एक कैथोड होता है, दो प्रकार के electrode होगा। एक electrode होगा जिसका नाम एनोड देंगे जो पॉजिटिव रह कैरी करता है, और यह हमेशा ऑक्सीडे-, ऑक्सीडेशन प्रोसेस होता है। यहाँ पर, यहाँ पर हमेशा जो को आपका ऑक्सीडेशन प्रोसेस होगा, इसमें रिडक्शन हो गया। अब आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्त, दो प्रकार के electrode बताते बताए, एक एनोड हो जाएगा एक कैथोड हो जाएगा। अब आते हैं कि एनोड मतलब कि एनोड कहाँ रहेगा, तो जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है बैटरी का, कह रहा है कि positive electrode connected with positive terminal of the battery, मतलब बैटरी से जो कनेक्ट रहता है, जो बैटरी पॉजिटिव टर्मिनल से जो कनेक्ट रहेगा उसको एनोड बोलते हैं। तो ये आपका एनोड हो जाएगा, ये प्लस प्लस चार्ज आने लगेगा। अब कह रहा है कि जो नेगेटिव टर्मिनल से जो कनेक्ट रहता है, नेगेटिव टर्मिनल से, उसको हम लोग कैथोड बोलते हैं। तो आपको दिमाग में लगा देना कि क्या हो जाएगा, नेगेटिव टर्मिनल को हम लोग कैथोड बोलते हैं। आपको दिमाग में बात को रखना जरूरी है। जैसे कि यहाँ पर एक आपको प्रयास, प्रयास दिखा रहा है, आपका एक्टिविटी करके दिखा रहा है। देखा किया हुआ है कि एक क्वार्टर ले लिया, अब क्या कर लिया, इस बैटरी को कनेक्शन कर दिया इसमें। अब क्या यह वाटर में ध्यान देना जरूरी है कि इसमें नमक डाल दिया, नमक डाल दिया, इसमें डाल दिया, मतलब आपको मतलब कि नॉर्मल का था एथी है, मतलब कि जो हम लोग यूरिक है, आ इसमें आपको नॉर्मल वाटर है, इसमें क्या था मतलब कि आपको साल्ट डाल दिया, तो इसमें देखिए बल्ब ग्लो करने लगा। क्यों? क्योंकि आपको यहाँ पर दिखाए हैं, आपको ध्यान देना जरूरी है यहाँ पर है आपको कि यहाँ पर हम दिखाएं मेरे दोस्तों कि यहाँ पर एन ए सी एल जब रिएक्शन करेगा टूटेगा, यहाँ पर डिसोसिएट होगा, तो इधर एनोड, एनोड पे माइनस चार्ज चल जाएगा, इधर प्लस चार्ज, आयन को मूविंग हो रहा है। और जब आयन का मूवमेंट होता है मेरे दोस्त, तो वहाँ पर एनर्जी चलने लगता है। एनर्जी जब बहेगा तो करंट बल्ब बहने लगता है, करंट जब बहेगा तो बल्ब ग्लो करेगा। तो यह आपका यहाँ प्रोसेस आपको देखा, testing liquid for the electric, electric conduction. तो यहाँ पर बता रहा है कि इसमें इलेक्ट्रिक conduction हो रहा है, बात सही है, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रिक conduction होगा जब इसमें पानी में अगर आयन रहेगा तब, मतलब कि आयन इसमें इलेक्ट्रॉन मूव करने की एबिलिटी रहेगा तब जाके यह बल्ब, बल्ब ग्लो करेगा। और जब इसमें एबिलिटी नहीं रहेगा, मतलब कि इसको जो पानी लिए हुए हैं और वो पानी में इलेक्ट्रॉन मूव नहीं कर सकता है, आयन मूव नहीं कर सकता है, तो यह बल्ब ग्लो नहीं करेगा। देखिए यहाँ पर आपको यह बल्ब का यहाँ, यहाँ पर एक बैटरी ले लिया गया, यहाँ से कनेक्शन कर दिया गया, और दोनों अलग अलग है, यहाँ पर पानी डाल के ग्लो करवाया जाए। इसका मतलब कि इसमें एबिलिटी है इलेक्ट्रॉन इसको फ्लो कर सके, आयन फ्लो कर सके, तब यह करता है। इसका मतलब कि हमको दिमाग में आपको बैठाना चाह रहे हैं कि लिक्विड में भी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करता है, इलेक्ट्रिक भी कहता है, लिक्विड भी कंडक्टिंग, कंडक्टिंग नेचर होता है। अब आते हैं कि distilledwater में कह रहा है कि distilledwater, ध्यान देंगे यहाँ पर मेरे दोस्तों कह रहा है कि distilledwater do not conduct electricity, क्योंकि distilledwater conduct electricity नहीं करता है, क्योंकि उसमें जो होता है ना आपका फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं रहता है। अब फ्री इलेक्ट्रॉन ना फ्री आयन रहता है, जब फ्री इलेक्ट्रॉन और फ्री आयन जब नहीं रहेगा तो उसमें कंडक्टिंग नेचर खत्म हो जाता है, इसलिए उसमें मतलब कि नहीं कंडक्ट करता, विद्युत धारा प्र-, प्र-, पास नहीं करता, नहीं चलता है। अब जैसे मान लीजिए कि उसमें नमक मिला देंगे, जब हम आपको नमक उसमें डाल देंगे, कॉमन साल्ट डाल देंगे, डिजल्व करवा देंगे, तो साल्ट से कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, तो उसका तो उसमें विद्युत धारा पास करने लगेगा। क्यों? क्योंकि जब हम नमक डाल देंगे, कॉमन साल्ट में होता है नमक एन ए सी एल, जब हम नमक डालेंगे तो वह क्या आ जाएगा, कंडक्टिंग करने लगेगा, इसका मतलब विद्युत धारा पास करने लगेगा, क्योंकि उसमें जो कंडक्टिंग जो रहेगा एन ए सी एल मेरे दोस्त, तो एन ए सी एल जब टूट जाएगा तो यह आयन आपका मिल जाएगा, एक क्लोरीन मिल जाएगा, एक नेगेटिव आयन एक पॉजिटिव आयन। यह मूव करने लगा रेंडमली, और मूव करने लगेगा तो विद्युत धारा पास करने लगेगा, काम हो गया। तो ये आप दिमाग में ब-, बैठ-, बैठा कर रखना है। जिसे कह रहा है कि will find the acid, acid like win-, vinegars and the lemon juice solution basic like the washing soda and baking powder. तो इसमें विंगर्स में जो है लेमन वाटर में करंट पास नहीं करेगा कि इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं रहता है। अब बात रहा है कि बेकिंग सोडा अगर मान लीजिए बेकिंग पाउडर है और बेकिंग का बेकिंग, बेकिंग पाउडर में अगर हम करंट पल-, पास करवाएंगे तो विद्युत धारा पास करेगा, क्योंकि इसमें सोडियम है और इसमें कंडक्टिंग नेचर है। अब बात करिए कि बच्चा बोलता है कि सर इसमें लाइम वाटर जो आपका लेमन जूस है क्यों नहीं करता है, क्योंकि इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन रह नहीं रहता है मेरे दोस्त, इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं रहता है, क्योंकि यह इस जो बनाते समय यह ऑर्गेनिक कंपाउंड है, आया ऑर्गेनिक लेमन जूस जो है ऑर्गेनिक कंपाउंड से बना हुआ है, और जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड बनता है उसमें वह क-, एटम एटम कंबाइन करता है, आयन आयन कंबाइन करता है तो उसमें डिसोसिएट होता है, एटम एटम कंबाइन करता है तो एटम एटम में डिसोसिएट होगा। ये आपको दिमाग में बिठा ले, क्योंकि एटम में इलेक्ट्रॉन मतलब कि एटम जो होता है मतलब कि उदासीन होता है, मतलब कि वह न्यूट्रल होता है, और न्यूट्रल में कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी नहीं करता है मेरे भाई। तो यहाँ आपको समझ में आया होगा, आगे की ओर बढ़ते हैं। अब आगे कह रहा है कि we do acid solution base and salt conducting electricity. कह रहा है कि why do, why do acid and solution of base and salt conducting electricity. कह रहा है कि क्यों कह रहा है कि साल्ट सोल्यूशन एसिड नहीं कंडक्ट करेगा, क्योंकि एसिड जो है वह जो एसिड डाला गया स्ट्रॉन्ग एसिड रहेगा तो कंडक्ट करेगा। Solution of the base and salt, यह मतलब कि बेस करेगा और उसका साल्ट भी करेगा। बट कह रहा है कि क्यों कह रहा है कि why do acid conduct electricity, क्यों करेगा, क्योंकि दोनों रिएक्शन करवा के वह इलेक्ट्रॉन को मतलब कि आयन को आदान प्रदान कर लेगा, ट्रांसफर करेगा, दूसरे से एक्सचेंज कर लेगा। उसके बाद साल्ट बनने के बाद क्या होता है उसके पास करेक्टर आ जाएगा, एबिलिटी आ जाएगा, वो आयन मूव करवाने लगेगा, वह आयन फॉर्म में आ जाएगा, तब उसमें विद्युत धारा पास कर सकता है, अदरवाइज नहीं करेगा मेरे दोस्तों। अब आगे कह रहा है कि अब इलेक्ट्रिसिटी कह रहा है कि इलेक्ट्रिसिटी थ्रू द का डिफरेंट का डिफरेंट सब्सटेंसेस, कह रहा है कि electricity through the different substances, अलग अलग सब्सटेंसेस में कंडक्टिंग कंडक्ट करता है, कंडक्ट उसी चीज़ में कर सकता है जो कंडक्टिंग हो, ऐसे नहीं करेगा। मा-, मान लीजिए इस पे मान लीजिए कि इलेक्ट्रॉन फ्री हो, तो मान लीजिए कि इलेक्ट्रॉन अगर फ्री रहेगा मेरे दोस्त, जिससे दिखाई दे रहा है फिगर आपको, तो इलेक्ट्रॉन अगर फ्री रहेगा मूव करेगा, तब वह आसानी से मतलब कि करंट पास करेगा, निश्चित रूप से पास करेगा, चाहे कोई भी डिवाइड हो। अब मान जैसे कि कह रहा है कि मान लीजिए कि मेटल हो, मेटल वो लोग बोलते हैं गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, बट क्या होता है कि गुड सभी नहीं होता है, क्योंकि देखिए अब मान लीजिए कि लेड हम लेते हैं, पीबी अगर लेते हैं लेड, तो लेड में करंट पास नहीं करता है, क्योंकि इसमें रजिस्टेंस इसका बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसका रजिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है, और रजिस्टेंस ज़्यादा हो जाने के कारण क्या होता है कि इसमें विद्युत धारा बहुत कम मात्रा में पास करने लगता है, हम इसको बोलते हैं कि न के बराबर इसमें पास होता है। अब मेटल के बात करें, सम इलेक्ट्रो का the electron are not very tightly bounded the atom. कह रहा है कि इसमें क्या होता है, मेटल में क्या होता है, पूरा टाइटली बंद नहीं रहता है मेटल में, और वो आसानी से इलेक्ट्रिसिटी पास कर जाता है, फ्री हो जाता है और आस-, आसानी से चला जाता है। कह रहा है कि do they move the का about randomly different direction within the metal. Metal में एकदम रेंडमली मूव करता है, मतलब एक स्वतंत्र रूप से मूव करता है, उसमें कोई रुकावट नहीं रहता उसको। कह रहा है कि जब हम उसको वोल्टेज अप्लाई करते हैं तो वहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल कर अपने कक्षा से दूसरी कक्षा में जाने लगता है। इसका मतलब कि वह अपने कक्षा जिस, जिस ऑर्बिट में वो इलेक्ट्रॉन है, तो जब उसको एनर्जी हम ज़्यादा प्रोवाइड कर देंगे तो अपना ऑर्बिट छोड़ देता है, और उसके बाद ऑर्बिट छोड़ने के बाद दूसरे से क्या था वह कोलिजन करके और मतलब कि फिजन करके वह चला जाता है। कह रहा है कि फिजन कह रहा है कि fashion in the order direction, one direction, this flow of the electron in the current in the metal they must का अदर सॉलिड, दूसरे सॉलिड में करंट फ्लो कर लेता है। Electron are tightly bounded by the का atom जब टाइटली जब बंद हो जाता है they are not easily available to the flow, आसानी से वो फ्लो नहीं कर पाता। जिसे नॉन मेटल में टाइटली बंद कह सकते हैं कि टाइटली बंद है, फ्री नहीं रहता है और उसके बाद करेक्टर नहीं होता है कि आसानी से इलेक्ट्रॉन दे पाए। बट मेटल का पास एबिलिटी रहता है कोई इलेक्ट्रॉन आसानी से दे पाए, वो आसानी से दे देता है। अब आता है डू नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, इसलिए मेरे दोस्त अच्छा तरीका से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है। जैसे कि देखिए यह रेंडमली मूव कर रहा है, आपको रेंडमली मूव का डायरेक्शन दिखा दे रहा है कि यह, यह आपका मतलब कि प्रोटॉन है या आपका इलेक्ट्रॉन है, रेंडमली मूव करता है। इसी तरह आपको जो देखेंगे जो ड्राई है, ड्राई सेल आपके हैं, और चाहे कोई भी आपको जिससे कि आप देखते हैं इलेक्ट्रिसिटी आपको घर में पास होता है, उसमें भी इसी तरह रेंडमली मूव करता है और तभी आपके पास विद्युत धारा आता है। अब आते हैं मेरे दोस्तों, देखते हैं ये आपका एक बनाया गया है, मतलब कि आपका इलेक्ट्रिक सर्किट डायग्राम बनाया गया है। इलेक्ट्रिक सर्किट डायग्राम देखिए, यहाँ से बैटरी जोड़ दिया गया, यह तार के रिप्रेजेंटेशन किया जा रहा है कि तार में इस तरह के इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है। यहाँ पॉजिटिव चार्ज है, इसका मतलब कि higher potential, positive charge means यहाँ पर हायर पोटेंशियल है, यहाँ पर lower potential. Lower potential means यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस बहुत कम है और यहाँ पर एनर्जी बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर पोटेंशियल ज़्यादा है, यहाँ से क्या करेगा, फोर्स ज़्यादा लगाएगा, यहाँ से प्रोटॉन मूव करने लगेगा और यहाँ से करंट फ्लो करना स्टार्ट कर देता है। यहाँ फ्लो जैसे यह जो इलेक्ट्रॉन जो इधर आ रहा है, क्योंकि इधर से न्यूट्रलाइज शो करेगा, और यह आपका इधर जाने के प्रयास करेगा। यह आपको जंपिंग में देखिए मूव, मूविंग पॉइंट में नहीं चल रहा है, तो यहाँ से आपको करंट के फ्लो इधर डायरेक्शन में है और इलेक्ट्रॉन इधर, मतलब यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, इधर की ओर जा रहा है, यहाँ पर रिप्रेजेंट दिखाई दे रहा है आपको किधर करा। इसका मतलब कि आपको दिमाग में रख, रख लीजिए कि प्रोटॉन जो होता है पॉजिटिव मतलब कि हायर पोटेंशियल चलता है और इलेक्ट्रॉन जो है नेगेटिव, नेगेटिव मतलब कि लोअर पोटेंशियल से चलता है। आपको दिमाग में बात को इतना मेरे दोस्त रखना है। अब बात रहा कि चार्ज, अब देखिए पॉजिटिव चार्ज रहेगा तब हायर पोटेंशियल चलता है और नेगेटिव चार्ज रहेगा तो आपको लोअर पोटेंशियल से चलेगा। आपको दिमाग में रखना ये भी बात है कि यहाँ से मतलब कि यहाँ पर देखेंगे मान लें कि इसमें पाँच वोल्ट का है तो यहाँ पाँच रहेगा, यहाँ पे जीरो रहेगा, क्योंकि अभी यहाँ पे भी जीरो के चल रहा है, यहाँ पर जीरो रहेगा, यहाँ फाइव रहेगा। बस यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर जीरो, यहाँ पर फाइव रहेगा मेरे दोस्तों। ये आपको हंड्रेड परसेंट आपको दिमाग में रखना है। जैसे कि कह सकते हैं कि यह जो है आपका लीफ वायर कह सकते हैं, लीफ वायर है, या आपका मतलब कह सकते हैं न्यूट्रल वायर है मेरे दोस्त। तो आई आप समझे होंगे क्या बोलना चाहते हैं, बहुत आपको बहुत डीपली बता दिए। कह रहा है कि रेंडमली, कह रहा है कि randomly moving electron in metal wire starting moving का order fashions in the one direction when a voltage apply. कह रहा है कि जब रेंडमली जब मूव करता है, जब वोल्टेज अप्लाई करता है तो देखिए ये रेंडमली मूव कर रहा था बेचारा, ये रेंडमली मूव कर रहा था, जब इसको एनर्जी दी है तो एकदम कहा था एक डायरेक्शन में मूव करने लगा, मूव करने लगा बेचारा की एनर्जी मिल गया, भागने लगा यह। तो यह कह रहा है कि जब हम वोल्टेज अप्लाई कर देते हैं वो एक वन डायरेक्शनल हो जाता है यह, क्योंकि देखता है कि भाई उस दूसरे तरफ से हमें एनर्जी सप्लाई जिधर से कर रहा है तो उधर जाएगा तो आसानी से मतलब उसका जस्ट अपोजिट एनर्जी किसी को दे पाएगा, क्योंकि उसके जस्ट उसको सामने से एनर्जी आ रहा है, उधर जाएगा तो मेनू एनर्जी नहीं दे पाएगा, इसलिए कोलिजन प्रोसेस करके अपना एनर्जी जो लिया हुआ था वो दे देता है। अब आते हैं मेरे दोस्त, कह रहे conduction, conduction इन लिक्विड का अभी जस्ट बताया कि conduction लिक्विड में भी conduction होता है, क्योंकि जब भी लिक्विड हो चाहे सॉलिड हो चाहे गैस हो, जब उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन रहेगा तो क्या होता है कि वो मोशन करेगा इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन बहेगा और उसमें करंट फ्लो करेगा। जब बट क्या होता है कि जब मान लीजिए कि उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन है ही नहीं, तो कहा चाहे वो मेटल हो चाहे मतलब कहें कि मतलब कि सॉलिड हो और चाहे लिक्विड हो चाहे गैस हो, उसमें करंट फ्लो नहीं करेगा मेरे दोस्त। जैसे कि आपका distilledwater है, distilledwater में करंट फ्लो नहीं करता है क्योंकि उसमें जो है ना फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं रहता है, उसमें आयन कोई नहीं रहता है, कोई मतलब उसमें से distilledwater में से जितना मतलब कि नमक रहता है, मतलब जो साल्ट आयन रहता है उसको रिमूव कर लिया जाता है और उसके बाद उसको distilledwater बनाया जाता है मेरे दोस्तों। अब आगे है conduction इन द लिक्विड, कह रहा है कि मॉल्टेन मेटल एंड द का mercury liquid metal conduct electricity, कह रहा है कि मॉल्टेन मेटल जो होता है मरकरी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है, बात सही है बचवा। करंट थ्रू द, आगे कह रहा है कि current through them is a कह रहा है constituted by the flow of the electron, कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन फ्लो जब करता है तब, कह रहा है other liquid conduct electricity because they have the ion, कह रहा है कि अदर भी लिक्विड अगर अगर करंट कंडक्ट कर रहा है इसका मतलब उसके पास आयन हो सकता, आयन है। What are ion, ion क्या है? तो आयन मेरे दोस्त वह होता है <clears throat> मतलब कि जब इलेक्ट्रॉन, जब भी आपका मतलब कि एलिमेंट आप अपना ऑर्बिट से इलेक्ट्रॉन दे देता है या ले लेता है। दो प्रकार जैसे मेटल का करेक्टर दो है, एक नॉन मेटल है एक मेटल है। तो नॉन मेटल का करेक्टर होता है मतलब कि जो भी मेटल अपना इलेक्ट्रॉन अगर देता है तो देने वाला के बोलते हैं हम लोग को वह पॉजिटिव चार्ज कैरी करेगा और जो ले लिया वो नेगेटिव चार्ज कैरी करेगा। तो नेगेटिव चार्ज जैसे मान ली कि यह एन ए है, तो यह जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है मेरे दोस्त, यह आपका पोटेशियम है, अब पोटेशियम है तो इसके पास मेटल का करेक्टर है, अपना यह आउटर मोस्ट ऑर्बिट से एक इलेक्ट्रॉन रिलीज कर देता है और कहा था यह रिलीज कर दिया तो ये पॉजिटिव चार्ज कैरी कर लिया, इसको हम लोग बोलते हैं पॉजिटिव चार्ज कैरी किया, या आयन बोलेंगे, यह आपका केटायन हो जाएगा। यह आयोडीन है, इसके पास एबिलिटी है कि एक इलेक्ट्रॉन का किसी से ले लेगा, इसके लेने की एबिलिटी है, ये लॉस करने के इसके पास एबिलिटी है और इसके पास लेने की एबिलिटी है, वह नेगेटिव चार्ज कैरी करेगा और यह बनेगा एनायन। तो there are two type of ion which any electron loss and gains from the outermost orbit is called form ion. मतलब कि कहने का मतलब है मेरे दोस्त, जब भी कोई एलिमेंट अपने आउटर मोस्ट ऑर्बिट से किसी से इलेक्ट्रॉन ले लेगा आउटर मोस्ट ऑर्बिट में, या किसी आउटर, आउटर मोस्ट ऑर्बिट से किसी इलेक्ट्रॉन दे देगा, तो वह बनता है आफ्टर बन रिलीज करने के बाद या गेन करने के बाद जो बनता है उसको आयन कहते हैं। आयन टू टाइप के आपको बता दिया गया कि आयन एक नेगेटिव आयन होता है, एक पॉजिटिव आयन होता है मेरे दोस्तों। देखिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि यह कैल्शियम है, कैल्शियम में दो इलेक्ट्रॉन लॉस कर दिया, पॉजिटिव कैरी करे दे दिया।
तो यह आउटर मोस्ट ऑर्बिट से दिया हुआ, मतलब कि कहने का मतलब है इसके बाहरी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन है, जो बाहरी है, है ना, इसके पास बीस होता है, इसके पास होता है बीस, तो दो आठ आठ दो, तो यह दो इलेक्ट्रॉन दे देगा। पोटेशियम के पास हो दो आठ दो एक, तो एक इलेक्ट्रॉन दे दिया ये। आयोडीन के पास रहता है एक सेवन रहता है, तो एक इलेक्ट्रॉन किसी से ले लेगा, जिससे कि यह ऑक्सीजन देखिए तो टू छः होता है, तो छः दो तो दे नहीं पाएगा, तो दो को किसी से ले लेगा, ऑक्टेट अपना पूरा कर लेगा। तो ये कह रहा लेने वाला है, देखिए दो इलेक्ट्रॉन ले ला है, ले लिया ना जी, तो दो को चार्ज माइनस दिखाने लगा। ये बता रहा है कि इसके पास दो गो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो गया देन प्रोटॉन से, क्योंकि इसके पास अगर ऑक्सीजन के बात करते हैं मेरे दोस्त, यहाँ पर ऑक्सीजन अगर देख लिया जाए तो ऑक्सीजन के पास सिक्स इलेक्ट्रॉन होता है और कहा था एट इलेक्ट्रॉन होता है और एट प्रोटॉन होता है। बट अब क्या हो गया, यह पेरेंटल एटम से इसके पास अब दस इलेक्ट्रॉन हो गया। अब बताइए कि दो गो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो गया, वही रिप्रेजेंट कर रहा है कि यह बताने लगा कि भाई इसके पास है ना दो गो इलेक्ट्रॉन किसी से लिया हुआ है, इसके पास दो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो गया है, तो यह नेगेटिव चार्ज कैरी कर लिया। और कैल्शियम बता रहा है कि भाई यह किसी को दो इलेक्ट्रॉन दे दिया है जिसके कारण इसके पास दो प्रोटॉन ज़्यादा हो चुका है, यह आपका इंडिकेट करने लगा मेरे दोस्तों। आगे की ओर बढ़ते हैं। अब कह रहे हैं कि मेरे दोस्तों आयनिक कंपाउंड, आयनिक कंपाउंड उसे कहते हैं जब आय का था केटायन और एनायन, जब यह केटायन है, जब केटायन और एनायन, एनायन, एनायन अब एक दूसरे से रिएक्शन करता है, जो कंपाउंड बनता है उसको आयनिक कंपाउंड कहते हैं। जैसे कि मेटल और नॉन मेटल एक दूसरे से रिएक्शन करता है तो वह आपका केटायनिक बनेगा, वह आयनिक कंपाउंड बन जाएगा। जैसे सोडियम जैसे केटायन हुआ और रिएक्शन किया, बन गया आपका सोडियम क्लोराइड, नमक बनते हैं, टाटा साल्ट, कॉमन साल्ट बोलते हैं मेरे दोस्तों, यह बन गया आपका आयनिक कंपाउंड। ये देखिए यहाँ पर दिखा रहा है कि सोडियम क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया, इलेक्ट्रॉन देने के बाद क्या हुआ, इसके पास अपना ऑक्टेट पूरा हो गया, ये भी अपना ऑक्टेट पूरा गया, यह टू एट में हो गया और यह टू एट एटीन हो गया मेरे दोस्तों। तो दोनों कंप्लीट कर लिया, रिएक्शन कर लिया, रिएक्शन करने के बाद एक दूसरे के आयन आदान प्रदान कर लिया और बन गया आपका sodium chloride. Transfer of electron से बना हुआ, gain of electron transfer of electron से बनता है, तब उसको आयनिक कंपाउंड बन कहते हैं मेरे दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, देखिए यह अब किया, यह सोडियम पोटेशियम जो मेरे दोस्तों एक इलेक्ट्रॉन दिया इसको आई आई ले लिया, अब बन गया पोटेशियम आयोडाइड। कैल्शियम दो इलेक्ट्रॉन दिया ऑक्सीजन को और ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन ले लिया, बन गया कैल्शियम ऑक्साइड। आपको दिमाग में आ गया कि पॉजिटिव आयन हो गया और negative ion. There are two type of electrode. आपको बताया गया कि electrode जो होता है एक कैथोड होता है, एक एनोड होता है। इन एनोड के पास क्या होता है, पॉजिटिव करेक्टर होता है और कैथोड के पास पॉजिटिव नेगेटिव करेक्टर होता है।
देखिए पॉजिटिव आयन हो गया तो सोडियम है, यह मेटल, जितना यह मेटल है और यह सब जो है आपका नॉन मेटल का करेक्टर निभा रहा है। यह आपका करेक्टर जो यह किसी से इलेक्ट्रॉन लिया हुआ है और दोनों रिएक्शन करके कंपाउंड बना लिया मेरे दोस्तों। यह कंपाउंड, तो यह जितना कंपाउंड है ये ionic compound है, क्योंकि जब भी ionic compound बोलेंगे, जब मेटल, जब भी कहा था केटायन और anion, positive ion negative ion दूसरे से रिएक्शन करके जब भी कंपाउंड बनाता है उस कंपाउंड को हम क्या कहते हैं, ionic compound कहते हैं। अर्थात जो भी कंपाउंड आपको दिखाई दे रहा है, sodium chloride, potassium chloride, sodium iodide, calcium oxide, sodium oxide, potassium hydroxide, sodium hydroxide, potassium nitri nitrate, copper sulphate, sodium carbonate, यह सब जो है आपका, यह आपका, यह जो है आपका ionic compound है मेरे दोस्तों। आते हैं आगे की ओर बढ़ते हैं। Electrode किससे बोलते हैं, जिसलिए कह रहा है कि electrode उसे कहते हैं जिसके मतलब इलेक्ट्रोलाइट, मतलब कि जिसमें हम लोग ए, जो सॉल्यूशन में डालते हैं वो इलेक्ट्रोलाइट हो जाता है। तो there are two type of electrolyte, एक होता है गुड स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, एक होता है मतलब वीक इलेक्ट्रोलाइट। जो भी ionic compound होता है वो आपका स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है, और जो मतलब कि ionic compound नहीं होता है वह वीक इलेक्ट्रोलाइट होता है। कुछ ionic compound में भी क्या होता है, आपका वीक इलेक्ट्रोलाइट मिल जाता है। बट कहा था कि जब हम लोग को अल्कली मेटल और अर्थ अल्कली मेटल से जो भी कंपाउंड मिलता है वह आपका स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है। जैसे कि कह सकते हैं मेरे दोस्तों, यह सोडियम क्लोराइड जो आपके पास है, सोडियम क्लोराइड का स्ट्रॉन्ग है, ये सोडियम आपका अल्कली मेटल है। अल्कली मेटल से बनने वाला कंपाउंड क्या हो जाएगा मेरे दोस्तों, यह आपका स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। इसलिए बोलेंगे कि इसमें स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट डाला गया है। कह रहा है क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर देख लीजिए, पूछ लिए, कहा है कि when ionic compound dissolve in water, जब भी ionic compound वाटर में जब डिजॉल्व होता है and split into compound ions, कह रहा है कि it split into it component ion, कह रहा है कि अपने कंपोनेंट आयन में टूट जाता है। जब पानी में हम उसको डालते हैं ionic compound को तो वो क्या होता है, टूट जाता है, स्प्लिट हो जाता है, मतलब टूट जाता है तो अपने कंपोनेंट में, कंपोनेंट आयन में, जिसलिए जिसलिए बना हुआ उस रूप में टूट जाता है। अब आते हैं मेरे दोस्तों, कह रहा है कि लिक्विड और the must paste that has ion in it called electrode. कह रहा है कि जो हम लोग लिक्विड डालते हैं वह electrode कहाँ लाने लगता है। इसका मतलब कि सोडियम क्लोराइड या आपका इलेक्ट्रोलाइट हो गया। अब कैसा इलेक्ट्रोलाइट होगा, जब पानी में डालेंगे जब हंड्रेड परसेंट डिसोसिएट हो जाएगा, अब बहुत बल्क में electric current फ्लो करने लगा, उसको स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं। बहुत कम में पास करता है उसको बैड इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं, बैड नहीं वीक इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं। कह रहा है कि when common salt is dissolve in water it split into sodium ion और chlorine ion. Solution of the common salt is there for example of the का इलेक्ट्रोलाइट, एक इलेक्ट्रोलाइट एग्जांपल लेंगे। In generally acid and Solution of salt base are the electrolyte. कह रहा है कि बेस आर इलेक्ट्रोलाइट है। यहाँ पर क्या था, यहाँ दिया है सोडियम क्लोराइड टूटा इलेक्ट्रोलाइट बन गया। कह रहा है free ion the free to move about in electrolyte. कह रहा है कि अपना इलेक्ट्रोलाइट में मूव करता है फ्री आयन। देखिए यहाँ पर यह आयन है, यह क्लोरीन आयन है, बताए हैं कि एनोड के पास आता है, क्योंकि इसका पॉजिटिव चार्ज है ना, तो नेगेटिव चार्ज इधर आएगा, यहाँ नेगेटिव चार्ज है तो पॉजिटिव चार्ज इधर आएगा। यह सॉल्यूशन जो है ना, सॉल्यूशन में जो डाला गया है वह इलेक्ट्रोलाइट है। इस तरह के, जिस तरह के यह इलेक्ट्रोलाइट है टूट गया यहाँ पर, यह सॉल्यूशन है इलेक्ट्रोलाइट का है। सोडियम क्लोराइड आपका इलेक्ट्रोलाइट है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है मेरे दोस्तों। अब आते हैं, अब इलेक्ट्रोलाइट समझ गए, अब आपको मालूम चल गया कि करंट कैसे बनता है, कंडक्ट करेगा क्योंकि उसमें स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट रहेगा तो आसानी से electrode करंट करंट कंडक्ट करेगा। आपको भी बता दिया गया कि दो प्रकार के electrode होता है, एक एनोड होता है, कैथोड होता है। दो प्रकार के इलेक्ट्रोलाइट होता है, आपको एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, वीक इलेक्ट्रोलाइट। अब करें कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट उसे कहेंगे मतलब कि जो अल्कली और अर्थ अल्कली से बना हुआ है वह स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, और जो वीक से बना हुआ है वह वीक इलेक्ट्रोलाइट है। वीक इलेक्ट्रोलाइट आसानी से करंट फ्लो उसमें नहीं करता है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में आसानी से करंट फ्लो करता है। अब आते हैं मेरे दोस्तों आगे की ओर बढ़ने के प्रयत्न करते हैं। Current through the human body, कह रहा है कि ह्यूमन बॉडी एक मतलब कि क्या होता है, मतलब कि ड्राई उसमें करंट उतना कंडक्ट नहीं करता है, बट क्या होता है इसमें भी करंट कंडक्ट करता है कम, लगभग इसमें छत्तीस हज़ार अड़तीस अड़तीस हज़ार लगभग का होता है इसका रजिस्टेंस होता है। जब इसमें पानी से अगर भिंजा लेते अपने शरीर से तो क्या होता है उसमें ह्यूमन बॉडी में क्या होता है करंट उतना तेज़ी से फास्ट फास्ट होने लगता है, बट इसमें वो उतना करंट पास नहीं करता है क्योंकि वीक वीक कंडक्टर हैं। तो इसलिए आपको दिमाग में रखना जरूरी है मेरे दोस्तों। जब भी क्या होता है कि अगर मान लीजिए आप नहाए हैं और आपके पास मतलब कि बहुत शरीर आपका भींजा हुआ है, उस कंडीशन में क्या करना चाहिए हम लोग को, यह सब कोई इलेक्ट्रिक डिवाइस नहीं छूना चाहिए, क्योंकि इलेक्ट्रिक डिवाइस अगर छुएंगे तो शॉर्ट सर्किट हो सकता है, आपको मतलब कि शॉक लग सकता है, डेंजरस हो सकता है, मृत्यु भी हो सकता है। क्योंकि आपको कहा तो उस समय ज़्यादा करंट फ्लो करने लगता है शरीर से, और शरीर से करंट फ्लो करने के बाद क्या होता है उसमें आपको अथी करने लगता है। Some time people the accidentally the touch the main wire of the floating electrically appliance whose suffer the का surface at the high voltage. कह रहा कि हाई वोल्टेज सफ़र करता है उसमें जगह छू देते हैं, अगर वह लोग का एक्सीडेंट हो जाते हैं। This cases the current to flow through the body to the ground. कह रहा कि वह क्या होता है जब हम छूते हैं तो वह आपके शरीर से ग्राउंड में चला जाता है, है ना। The product is the electric shock. कह रहा है कि ये प्रोड्यूसिंग electric shock ये कहते हैं। कह रहा है this causes current flow through the body of the around electric shock. The कह रहा है severely the shock depend on the magnitude of the current. कह रहा है डिपेंड करता है कितना करंट आपका शरीर से पास कर रहा है, ज़्यादा पास कर जाएगा तो डेंजरस हो जाएगा, मृत्यु भी हो सकता है। कह रहा है कि including the voltage it also but depend on the weather the body dry और वेट। कर डिपेंड करता है कि वेदर किस पे निर्भर है, अगर ड्राई में रहेगा तो कम वोल्टेज झटका देगा, और वेट रहेगा वो मतलब कि अब पानी उसमें डाले हुए, पानी से भींजा हुआ है तो डेंजरस खतरा हो सकता है मेरे दोस्तों। इसलिए कभी भी क्या होता है, tap water, rain water और sweet water contain the dissolve substances which help the conducting electricity. कारण कि टैप वाटर, रेन वाटर जो है आपका इलेक्ट्रिसिटी पास करने में मदद करता है। व्हेन द बॉडी वेट, अगर आपका शरीर मतलब कि भींजा हुआ है, current through the passing through the greater than the current through the well passing in the का ड्राई। कह रहा है कि जब आपके कर, शरीर अगर भींजा रहता है तो क्या होता है कि आपको करंट बहुत मतलब कि ज़्यादा पास करता है जब आपको जब, जब वो सूखा रहता है शरीर उसलिए। कह रहा वोल्टेज ऑफ द अबाउट सौ वोल्ट, कह रहा कि वोल्टेज अबाउट हंड्रेड, हंड्रेड वोल्ट, कह रहा कि लगभग आपको हंड्रेड वोल्ट का रहता है तो प्रोड्यूस टाइटली सेंसन अब सेंसन इफ द का body dry and with the person the wearing shoes. कहेगा हम लोग शूज को पहनना जरूरी है, इसलिए डेंजरस हो सकता है मेरे दोस्तों। कभी भी इलेक्ट्रिक को अब छूना नहीं चाहिए मिस्टेक से, डेंजरस हो सकता है। अब कह रहे हैं electrolysis, electrolysis मीन्स होता है जब मान लें कोई चीज़ हम लोग क्या करते हैं, पानी को हम लोग पानी और नमक को ती-, ए-, ती-, डालकर वाटर को हम लोग तोड़ते हैं, वाटर को हाइड्रोजन और मतलब कि ऑक्सीजन, ऑक्सीजन में तोड़ते हैं, या तोड़ने के प्रोसेस को हम electrolysis कहते हैं। जैसे कि मान लें कि नमक, अगर मान लें कि नमक में जैसे डाले हैं या डाले हैं इसको तोड़ दिए, तो ये पूरा प्रोसेस को electrolysis प्रोसेस कहते हैं। जिससे क्या हुआ कि यह बेचारा टूट गया इधर, यह पू-, इधर करंट पूर्ण लगा, तो पूरा प्रोसेस को हम बोलते हैं electrolysis प्रोसेस बोलते हैं, electrolysis बोलते हैं, समझे ना। इसके माध्यम से हम करंट अपना उत्पन्न करते हैं, बहुत सारे काम भी होता है मेरे दोस्तों। आगे को बढ़ते हैं। अब कह रहा है कि इलेक्ट्रो, electrolysis, अब आते हैं electrolysis कह रहा है कि when the passing electricity through the electrolyte, electrolyte बताया है गुड इलेक्ट्रोलाइट वीक इलेक्ट्रोलाइट, उसमें जब पास करता है we the might have the notice some change in the Thames, उसमें बदलाव कुछ आता है। कह रहा है कि bubbling the gas in the electrode, कह रहा है कि electrode गैस निकलता है, वह चेंज द का मेटल electrode, मेटल electrode में बदलाव आता है। This all the indicate that the electric current passing through them and electrolyte. कह रहा है कि इसलिए बताता है कि उसमें से इलेक्ट्रिक करंट पास हो रहा है। And chemical change take place, कह रहा है कि जो रासायनिक जो बदलाव होता है, this chemical change called electrolysis, उसको हम लोग क्या कहते हैं, इस केमिकल बदलाव को इलेक्ट्रोलाइट हम लोग कहते हैं, क्योंकि यह आपका केमिकल बदलाव हुआ है, यह केमिकल बदलाव हुआ, इसका मतलब इलेक्ट्रोलाइट आपका है। अब आगे कह रहा है मेरे दोस्तों, आगे को बढ़ते हैं। कह रहा है कि when electricity passing through the electrolyte, कह रहा है कि इलेक्ट्रोलाइट से जब पास करता है आपका है एनोड और कैथोड, कह रहा है कि उसलिए जब पास करता है, है ना, electrode से, अब कह रहे पास, कह रहे positive ion electro electrode move toward the electrode cathode, कह रहा है कि पॉजिटिव जो रहता है आयन वह कहता है electrode नेगेटिव की तरफ मुड़ता है कैथोड की तरफ, एंड अगर ड्राई अगेन द गेन इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को ले लेता है to the become neutral, neutral हो जाता है। And substances the negative ion move the toward the anode positive electrode, positive electrode को कह रहा है कि इलेक्ट्रो जब इलेक्ट्रोलाइट जब टूटता है, डिसोसिएट होता है, तो दो पार्ट में टूटता है, एक होता है नेगेटिव, एक होता है पॉजिटिव। पॉजिटिव पार्ट चल जाता है नेगेटिव के पास और नेगेटिव पार्ट चल जाता है पॉजिटिव के पास। मतलब पॉजिटिव पार्ट आपको दिमाग में बैठा दिया गया है कि पॉजिटिव पार्ट होता है आपका एनोड, एनोड के पास नेगेटिव पार्ट आ जाता है। आपको बता दिया गया कि नेगेटिव पार्ट होता है कैथोड, कैथोड के पास पॉजिटिव पार्ट चल जाता है और दोनों न्यूट्रलाइज हो जाता है। I give up the electron become neutral, उसके बाद इलेक्ट्रॉन ले लेता है और वह न्यूट्रल हो जाता है। If the if the natural substances is the neutral substances is a gases in the का न्यूट्रल स्टेट, का न्यूट्रल स्टेट में गैस हो जाता है। इट इज द का involve at the electrode, electrode पर इन्वॉल्व होता है जो इलेक्ट्रॉन हम लिए हुए हैं उस पर। इट इज द का मेटल्स करे, इफ इट ए मेटल, अगर मेटल वो है तो डिपोजिट एट द का कैथोड, कैथोड पर डिपोजिट होता है। मेटल कहाँ डिपोजिट कैथोड पर होता है, जो मेटल रहेगा वह कैथोड पर चला जाएगा। और जो formation of the natural substances electrolyte is decompose, we can say that decompositions of electrolyte when electricity जब passing through is called electrolysis. कह रहा है कि जब कह रहा है कि जब डिकम्पोजिशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट को टूटना, व्हेन इलेक्ट्रिसिटी जब पासिंग थ्रू दे, जब करंट इसमें पास करता है, इलेक्ट्रोलाइट जब टूट जाता है, इस प्रोसेस को कहते हैं electrolysis. इसको कहते हैं हम लोग electrolysis कहते हैं। कह रहा है कि देखिए यहाँ पर कह रहा है कि जैसे इसमें क्या होता है, यह एनोड आपका ले लिया है, गैस बबल होना, इसका मतलब गैस बबल होने मतलब कि गैस इसमें रिलीज करने लगा, यह वाटर है और वाटर जब टूटने लगा तो इसका मतलब कि यहाँ पर जो आगे हाइड्रोजन गैस हो जाए वो है, यहाँ पर कैथोड पर अब ऑक्सीजन गैस है, यह electrolysis प्रोसेस हो रहा है। आपका ध्यान देंगे कैथोड पर यहाँ पर जब पानी और टूटेगा एच टू ओ, जब एच टू टूटेगा तो यहाँ पर प्लस और नेगेटिव, तो नेगेटिव पार्ट इधर आने लगेगा, तो नेगेटिव पार्ट किधर जाएगा, इधर प्लस की तरफ आने लगेगा, क्योंकि नेगेटिव पार्ट आएगा ऑक्सीजन होने लगा, बबल होने लगेगा, और उसके बाद हाइड्रोजन गैस किसके किसके पास आएगा, नेगेटिव के पास आ जाएगा। तो देखिए गैस बबल होना स्टार्ट हुआ, तो गैस बबल इंडिकेट कर रहा है कि ऑक्सीजन गैस यहीं पर आपको आ रहा है एनोड के पास, और कैथोड पर जा रहा है हाइड्रोजन गैस जा रहा है मेरे दोस्तों। आई होप आप समझे होंगे। ये आपका पूरा सिस्टम है जो हाइड्रो हाइड्रोलिसिस का है, ये पूरा सिस्टम हाइड्रोलिसिस है। अब मान लीजिए कि हाइड्रोलिसिस अगर शॉर्ट में समझना है, मान लीजिए कि हाइड्रोलिसिस है, आपको शॉर्ट में समझना है, तो क्या कहेंगे कि electrolyte dissolve in solution after dissociations, एक negative ion, negative ion go at a Anode and positive ion go and the क्या होता है जाएगा cathode. This process is called electrolysis. इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? Electrolysis कहते हैं। तो मेरे दोस्त आप समझ गए होंगे कि एनोड पे जो जाता है, एनोड होता है पॉजिटिव चार्ज, तो पॉजिटिव चार्ज पे नेगेटिव आएगा क्योंकि न्यूट्रलाइज होता है, और नेगेटिव चार्ज पे जाएगा पॉजिटिव चार्ज क्योंकि वो न्यूट्रलाइज होता है मेरे दोस्तों। I hope समझे होंगे मेरे दोस्तों। अब मेरे दोस्तों अब जो कुछ पार्ट बचा हुआ है electrolysis ऑफ वाटर, आपका इलेक्ट्रोप्लेटिंग किसे कैसे करेंगे, उसके बाद यूज ऑफ इलेक्ट्रो electrolysis, हम लोग मान लें कि electrolysis का उपयोग कैसे करेंगे, इसका इस्तेमाल कहाँ करेंगे, है ना। उसके बाद हम लोग या उसके बाद क्वेश्चन पे आएंगे। तब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत वीडियो लंबा हो जाएगा। अगर आप एट क्लास में हैं चाहे अदर क्लास में भी हैं, मान लें कि आप बहुत आप साइंस में रुचि रखते हैं तो ये वीडियो को देखिए अच्छे तरीके से। कोई भी अगर मिस्टेक हुआ होगा एक बार पूछ लीजिएगा, आपको लग रहा है कि सर मिस्टेक है तो पूछ लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब जाने की अनुमति दीजिए। और मेरे चैनल पर नए हैं मेरे दोस्तों, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए, क्योंकि इसमें हर एक आपको chapter by chapter topic by topic आपको क्वेश्चन में कंसेप्ट मिलता रहेगा। और मैथ से साइंस तक कोई भी दिक्कत है पूछ लीजिए, पूछ सकते हैं। जय हिंद।